ग्री मंद्री राजनात की अगुआई में 30 सांसदों की सर्वेदल्य टीम ने शुरी नगर पहुँचकर बैठक शुरू कर दी है दो दिन के दोरे में ये सांसद लग-लग समुदाई के लोगों से बातचीत करेंगे इस बातचीत का उद्देश्य कश्मीर के बिगड़े हालातों को सामान्य बनाना है घाटी में पिछले दो महिनों से कर्फ्यू लगा है इस दल में 20 पार्टियों से ज्यादा पार्टियों के सांसद है जिन में वितमंत्री अरंजेटली, राम विलास पासवान, कॉंगस के नेता, गुलाम नभी आज़ाद, मार्क स्वाधी, कम्यूनिस्ट पार्टी नेता, सीता राम यचुरी और AIM-IM के सांसद असुद्दिम ओवेसी भी शामिल है के सभी निता, कश्मीर में रास्दितिक दलो के परतिमिदियों से बात चीत करेंगे और शान्ती का कोई रास्ता निकालने का प्यास करेंगे हिस्बुल कमांडर बुरहनवानी के मारे जाने के बाद घाटी में पैदा हुए हालात ठीक होने का नाम नहीं ले रहे हैं 58 बे दिन भी कश्मीर के कई हिस्सों में कर्फू जारी है हिंसा में मरने वालों की संख्या तेहतर तक महुँच गई है रविवार को शोपिया में प्रदशनकारियों ने मिनी सच्छवाले में आग लगा दी प्रदशनकारियों सुरक्षा बलों के बीच जड़प जारी है इस जड़प में करीब 20 लोग घायल हो गई है इससे पहले शनिवार को अनंतिनाज जिले के काजी गुंड के वेसु शेत्र में सुरक्षा बलों के साथ हुई जडप में एक नागरिक की मौत हो गई जड़प में करीब 200 परदशनकारी घायल हो गई पिछले 58 दिनों से चल रहे हिंसा के बीच करीब 10,000 लोग घायल हो चुके है Most Wanted आतंकी और हिजबूल मुजाइद दिन का प्रमुक सयद सलाहुद्दीन ने कश्मीन में किसी तरह के शांती पून समाधान में अर्चन डालने की कसम खाई है सलाहुद्दीन ने धमकी दिये कि वो घाटी को भारतिय सैनिकों की कबरगाहा बना देगा उसने कहा कि वो कश्मीरियों को सुसाइट बोमर्स बनाएगा जो घाटी को भारतिय फोजों का कबरगाहा बना देंगे साथ ही उसने इस लड़ाई को कश्मीर से बाहर ले जाने की भी बात कही बात चीत को व्यर्थ बताते होएं सलाहुद्दीन ने कहा कि आतंगवाद के अलावा कश्मीर का कोई समाधान नहीं है कश्मीरी ने तिर्टू लोगों और मुजाइद्दीन को पता होना चाहिए कि बहां कोई उप्चारिक शांतिपुन रास्ता नहीं है सलाहुद्दीन ने कहा कि हिजबुल कमांडर वुर्भान बानी के मारे जाने के बाद कश्मीर में आंदोलन महत्पुन पड़ाओ पर पहुँच चुका है उसने कहा कि जब तक भारत कश्मीर को एक विवादित नहीं मानेगा तब तक बातचित नहीं हो सकती दिली के मुक्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल 9 सितंबर को बुलाए गए विधानसबा के विशेस्त सत्र से दूरी बना सकते हैं इसकी वज़ा केजरिवाल का पंजाब दोरा है जहां वो 8 सितंबर से 11 सितंबर तक चुनावी रैलिया करेंगे सुत्रों की माने तो केजरिवाल पंजाब में खिसानों का मैनिफेस्ट रो जारी कर सकते हैं पंजाब दोरे में चुनावी मसलों को लेकर तीन दिनों तक जनिता से संबाद होगा और कई बैठके भी होंगी लेकिन इसे बीच दिल्ली के मुद्दो पर बुलाएगा इस सत्र में केजरिवाल के शामिल होने की उमीद बेहत कम है अगस्त के महीने में दिल्ली विदानसबा के चार दिन के मोनसुन सत्र के दोरान केजरिवाल तीन दिन विदानसबा से नदारद रहे थे सितंबर के एक महिने में भी केजरीवाल धिल्ली से दूर रहेंगे इस समय मुख्यमंत्री वेटिकन सिटी में मदर टेरिसा के कारेक्रम में शामिल होने गए है विरो रिपोर्ट मेट्रोटी जी टुण्टी समयलन में हिस्सा लेने चीन के हांग जोंग पहुचे पीयं मोदी ने चीन के राश्ट्रपति शीर जिनपिंग से मुलाकात की दोनों नेताओं के बीच दुईपक्ष वार्ता भी हुई तीन महिने के भीतर दोनों नेताओं किये दूसरी मुलाकात है इससे पहले जून में उन्होंने ताशकंद में शंगाई सयोग संगिटन की बैटक से इतर मुलाकात की थी शनिवार को चीन पहुँचेने के बाद विदेश मंत्राले के प्रवक्ता विकास स्वरुप ने मोदी के आगमन के बारे में टीट करते हुए कहा हनोई में सुबै हांग जोऊं में राद वियतनाम के दो दिवस्य दोरे के बाद मोदी यहां पहुँचे हैं दोनों देशों के बीच मतवेद का विशय बने मुद्दो में चीन पाकिस्तान आर्थी गलियारा भी शामिल है जो पाक अदिक्रित कश्मीर से होकर गुजरता है जूई पक्षिय वारता में पियम मोदी ने खिर्गिस्तान के बेश केक में चीनी दुदावास लोहवी स्पोर्ट की निंदा की पियम मोदी ने अपनी एक्ट इस्टिनिती के तहत वियतनाम दोरे पर कई एहम संकेत दिये पियम ने बौध मठ पगोड़ा गए और वहां बौध विक्षूओं से मुलाकात की पियम ने कहा कि भारत और वियतनाम के संबन 2000 साल प्राचीन है पियम मोदी ने कहा कुछ लोग यहां युद्ध का उद्धिश लेकर आई पियम मोधी ने कहा बं बंदू वाले वियतनाम से सीके की युद्ध से अधिक परिवरतन बुद्ध लाता है उत्नाम पहुचना ओद वियतनाम में चार हिंदो के मंदिरों के समारक का होना इस संबन की पुश्टी करता है कश्मीर घाटी में प्रदशनकारियों पर अब पैलेट गन के बजाए मिर्ची पाउडर वाले पावा गोले का इस्तेमाल किया जाएगा किंगरी गिरीमंतरी राजनात सिंग ने सरवदलिय परतिनीधी मंडल के साथ कश्मीर जाने से एक दिन पहले इस पर सहमती दे दी आधिकारिक सुत्रों के निसाल गिरी मंत्री ने स्वष्ट किया कि प्रदशनकारियों पर काबू पाने के लिए पैलिट गन के बजाए अब नोनी वेमाइड यानी पहला गार्निक एसिड वेनाइल एमाइड का इस्तेवाल किया जाएगा आपको बता दे कि आज तक्रीबन एक अजार गोले कश्मीर पहुँच जाएंगे पिछले महिने 24 और 25 अगस्त को कश्मीर दोरे पर गिरी मंत्री ने कहा था कि स्रक्षा वलो को पैलिट गन का विकल्प जल्द ही दिया जाएगा वेटिकन सिटी में एक समारो के दोरान रोमन कैथोलिक चर्च के पोप फ्रांसिसी मदर टेरिसा को संथ खोशित करेंगे इस मौके पर दुनिया भर से आए मदर के एक लाख नियाई भी मोजूद होंगे पिरेश मंत्री सुष्मा स्वेराज के नित्रितु में केंद्र सरकार का एक बारा सदस्य अप्रदिमिदी मंडल दिल्ली से सियम केजडिवाल के नित्रितु में और बंगा से सियम ममता बनरजी के नित्रितु में राज्य इस्तरिय दल भी इसकारे क्रम में शरीक होंगे नोबिल पुनुसकर विजेता दिवगंत मदर तेरेसा द्वारा इस्तापित मिशिनरी ओफ चारेटी के ननों के मुताबिक मदर की लोग प्रेता के कारण रॉम में होने वाले समारों का दुनिया भर में विशेश महतू होगा महराश्टर के सीम देविंदर फणनवीस और अभिनेता मिता बच्चन ने शनिवार को ज़ाडू लगाई तो भारत अभियान के तहट माकली नाथन का आयोजन किया गया था अमिता आभ इस अभियान के एमबेसजर है जेजे अस्पताल के बाहर कारे करता और चात्रों के साथ पढ़ नवीस और बच्चन भी ज़ाडू लेकर उतरे सीम ने कहा दो अक्टूबर तक महराश्टर के पचास शह स्वच हो जाएंगी अब राज्ये में साथ हजार गाउं खुले में सोच मुक्त है वही अमिता बच्चन ने कहा अगर आप किसी को गंदगी करते देखे तो जाकर उसे रोके उन्हें बताई कि वे क्या गलत कर रहे हैं अगर आप बार बार टोकेंगे तो लोग ज़रूर बदलेंगे यूपी के रामपूर के सुआर में नगर विकास मंतरी मुहमद आजम खान एक जनसभा को संबोधित करते होई बिना नाम लिए पियम मोधी पर जम कर हमला बोला उन्होंने देश के बादशा को कमजोर और बुजदिल करार देते हुए कहा कि देश के रखवालों के दुश्मन देश जहां सिर काट रहा हो वही देश का बादशा पाकिस्तान जाकर देश के दुश्मन की मा को कश्मीरी शोल भेट कर इसके पैल चु रहा है अगर उन्हें बादशाह बना दिया जाए तो पाकिस्तान के कबजे वाला कश्मीर भी हिंदुस्तान में होगा इस दोरान उन्होंने कहा कि एक पुंची पती ने देश के बादशाह को अपना एम्मेंस्टर बना कर कारोबार की दुनिया में बेच दिया है ये शर्म की बात है संदिप कुमार ने कोल डिंग्स में नशे की दवा मिला कर दी और उसके बाद योन्चोशन किया ये औरोप उस महिला का है जो सीडी में दिखाई दे रही है महिला ने फिलिस के पास शिकायत दर्ज कराई है और अबाम आदमी पार्टी के पूर मंतरी के खिलाफ रेप का केस दर्ज हो चुका है इस बीच फिलिस ने संदिप कुमार को ग्रफतार कर लिया है पुलिस के मताबिक संदिव कुमार को गोट के सामने पेश किया जाएगा पुलिस का कहना है कि शिगुवाती सभूत के आधार पर विदायब को गरफतार किया गया है दरसल सीडी में दिली सरकार के बरखास्त मंत्री संदिप कुमार के साथ दिख रही महिला के सामने आते ही एक बर स्यासी गलियारे में हड़कम्प मच गया है गीतकार जाविद अख्तर ने तीन तलाग के मुद्दे पर मुस्लिम परसनल लो बोर्ड पर भड़ास निकाली है जाविद अख्तर ने मुस्लिम परसनल लो बोर्ड को मुसल्मानों का सबसे बड़ा दुश्मन बताया है जाविद अक्तर ने ट्वीट कर काहा मैं तीन तलाग को सही ठहराने पर मुस्लिम परसनल बोर्ड के कड़े शब्दों में निंदा करता हूँ पिय अपने ही समुदाई के सबसे बड़े दुश्मन है गोर्टलाबे की बोर्ड ने तीन तलाग को सही ठहराया है बोर्ड ने सुप्रिम पोर्ड में हलफ नामा दाखिल किया है हलफ नाफे में बोर्ड ने कहा कि परसनल लोगों सामजिक सुदार के नाम पर दोबारा से नहीं लिखा जा सकता तलाग की वैदिता सुप्रिम पोर्ड पैन नहीं कर सकता है पाकिस्तान के पूरो मन्तरी रह्मान मलिक ने भारत पर आरोख लगाते भए काहा कि भारत बाकिस्तान के ब्लूचिस्टान में पूरवी पाकिस्तान जसी सिती पैदा कर दी है आसिफ अली जरदारी की सरकार में पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी से मंत्री रहे रहमान मलिक ने भारत पर अलगावादियों की मदद करने का आरोप लगाया है रहमान मलिक ने कहा कि ब्लूचिस्तान में बंगाल वाजन के समय हुई पूर्वी पाकस्तान जैसे स्थिदी बन रही है इस स्थिधी में पस्चिमी देशों का संग्रुक्षन प्राप्तिकर भारत अफगानिस्तान के साथ मिलकर मुक्त वाहिनी की भूमिका निवा रहा है बंगलदेश का टरबंती जमाद एस्लामी के मुख्य फाइनिसर और मीडिया हस्ती मीर कासिम अली को फासी दे दी गई है कासिम को उन्नी से कैतर में हुए मुक्ती संग्राम के दोरान गलत भूमिका को फासी की सजा सुनाई गई थी कासिम को फासी देने का अंतिम आदेश जेल अधिकारियों को सोपा गया था फासी से जेल अधिकारियों ने कासिम अली मीर के परिवार को अंतिम बार मिलने के लिए बुलाया था सभी प्रिक्रिया पूरी करने के बाद ढाका के बाहरी लाके में मौजूद काशिमपूर के इंद्रिय कारगार में कड़ी सुरक्षा के बीच कासिम को फांसी के फंदे से लटका दिया गया